Fire Boltt Fire Boltt Fire Boltt तो आजकल हम Fire-Boltt के स्मार्ट वॉचेस को उतना रिव्यू कर रहे हैं कि मुझे लगता है कि चैनल का नाम चेंज करके Fire-Boltt ही करना पड़ेगा। एक और लेटेस्ट smartwatch हमारे पास आ चुकी है, Fire-Boltt Ninja Bell। तो बेल नाम से आप समझ चुके होंगे कि ये एक ब्लूटूथ Calling smartwatch है। प्राइसिंग है इसकी साढ़े तीन हज़ार रुपये। इसका Purchase link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आप भी साढ़े तीन चार हज़ार रुपये के आसपास एक smartwatch लेना चाहते हैं जो कॉलिंग को सपोर्ट करती हो, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। बॉक्स के टॉप में Fire-Boltt Ninja Bell मेंशन है, ये ब्लूटूथ Calling smartwatch है, नाम से भी आप समझ चुके होंगे। राइट, लेफ्ट एंड पीछे के पार्ट में इसके स्पेसिफिकेशन मेंशन किए गए हैं, जिसके ऊपर आगे हम डिटेल में बात करेंगे। प्राइसिंग यहाँ पे मेंशन है नाइन ट्रिपल नाइन रुपीज। तो अब इसकी UNBOXING हम कर लेते हैं। सबसे टॉप में है वॉच, इसको रख देते हैं हम साइड पे। एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल एंड आपके लिए कुछ प्रेम पत्र। तो वॉच यहाँ पर पहले से ही ऑन है यार, मैंने ऑन भी नहीं करी। तो अब इसकी ऐप के साथ हम इसे सेटअप कर लेते हैं। ऐप का नाम है the fit. Watch को ऐड करने के लिए हमें जाना है डिवाइस पे। तो वॉच का नाम यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है एंड सक्सेसफुली आपस में कनेक्ट हो चुके हैं। फिजिकल ओवरव्यू देखें तो वॉच का डायल टोटली मेटल कंस्ट्रक्शन में आता है। वॉच हाथ में पकड़ने में काफी हैवी सी लग रही है। राइट पार्ट में इसका crown button and function button है। लेफ्ट पार्ट में स्पीकर वेंट है। टॉप पार्ट में माइक्रोफोन है कॉलिंग के लिए। एंड पीछे के पार्ट से प्लास्टिक बटन है, यहाँ पे इसके सेंसर्स एंड चार्जिंग पिंस हैं। स्ट्रैप की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी एंड ये काफी सॉफ्ट स्ट्रैप भी है। बकल इसका Metal Build है। वेट इसका हम चेकआउट कर लेते हैं। 54 ग्राम इसका वेट है। डिस्प्ले देखी जाए तो 1.6 है, नीचे twenty forty by twenty eighty pixel resolution की टीएफटी डिस्प्ले इसमें दी गई है। कलर्स इसके ठीक आते हैं टीएफटी के हिसाब से देखा जाए तो। आउटडोर विजिबिलिटी भी इसकी ठीक है, आराम से विजिबल है बाहर। रेज टू वे का फीचर इसका अच्छे से वर्क करता है। सेवन डेज का बैटरी बैकअप कंपनी क्लेम करती है अगर आप इसको नॉर्मल यूज करते हैं विदाउट ब्लूटूथ कॉलिंग। अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग यूज करते हैं तो तीन दिन का बैटरी बैकअप कंपनी क्लेम करती है अगर आप नॉर्मल ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज करते हैं। अगर आप हैवीली ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज करेंगे तो एक से दो दिन का आपको इसमें बैटरी बैकअप मिल जाएगा। I P sixty eight rated है तो शावर में रेन में आप इसे यूज कर सकते हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। तो इसमें प्री इंस्टॉल सिक्स वॉच फेसेस दिए गए हैं। इसकी ऐप में काफी सारे वॉच फेस अवेलेबल हैं, तो उसके लिए आप वीडियो को आगे देखते रहिए। ऊपर है इसका टॉगल मेन्यू, जहाँ पे D N D brightness control, timer, camera shutter, torch and setting option. Setting में display do not disturb, low power mode, system option. Side menu भी इसमें है जिसमें एक्टिविटी ट्रैकर है, कॉलिंग का ऑप्शन है, तो आप कॉलिंग कर सकते हैं इसे डायरेक्टली। तो एक कॉल करके हम चेकआउट कर लेते हैं।
आपका स्वागत है। प्रीपेड।
इसके अलावा कॉन्टैक्ट भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं इसकी ऐप के थ्रू एंड डायरेक्टली अपने कॉन्टैक्ट्स को कॉल कर सकते हैं। हेलो मम्मी, मेरी आवाज़ कैसी आ रही है? साफ़ आ रही है? वॉच से बात कर रहा हूँ मैं। साफ़ है?
हाँ, साफ है, सही है।
ठीक है, bye.
ठीक है।
Sleep tracking, heart rate, messages, S P O का इसमें ऑप्शन है, तो heart rate and S P O को हम चेकआउट कर लेते हैं। तो एक्यूरेसी को चेक करने के लिए हमारे पास एक ऑक्सीमीटर भी है। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं हार्ट रेट को। वॉच में आ रहा है 69 के आसपास एंड इसमें आ रहा है 80, 81 के आसपास। तो डेटा में थोड़ा यहाँ फ़र्क है। अब हम चेक कर लेते हैं एस पी ओ टू को।
तो वॉच में है 98 परसेंट, ऑक्सीमीटर में है 99 परसेंट, तो डेटा यहाँ पे काफ़ी क्लोज है। राइट में इसकी शॉर्टकट ऐप्स ओपन हो जाती हैं। सबसे पहले है activity tracker, Bluetooth calling, heart rate monitor, S P O two, sleep tracking जो इसका काफ़ी एक्यूरेट है, इसकी बात हम आगे वीडियो में करेंगे। म्यूजिक प्लेयर, तो अपने फ़ोन के म्यूजिक को आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं। ब्रेथ का फीचर, तो अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो काफ़ी काम का फीचर आपके लिए हो सकता है। नीचे स्वाइप करके इसका मेन्यू ओपन हो जाता है, तो बबल मेन्यू इसमें दिया गया है। तो इसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे ए आई वॉइस हो गया, तो अपने फ़ोन के वॉइस असिस्टेंट को आप इससे कमांड कर सकते हैं। Okay Google, how's the weather today. इसके बाद स्पोर्ट्स मोड का इसमें ऑप्शन है। 60 स्पोर्ट्स मोड कंपनी ने इसमें प्रोवाइड किए हैं, जो एक अच्छी बात है इसके लिए। 3 इसमें इनबिल्ट गेम भी कंपनी ने प्रोवाइड की है, 2048, thunder battleship, young bird. The Fit app का यूज़ कंपनी कर रही है अपनी सभी स्मार्ट वॉचेस के लिए अभी। तो द फिट एक थर्ड पार्टी ऐप है, कंपनी की अभी कोई अपनी ऑफिशियल ऐप नहीं है। इसके होम पेज में ही आप सभी फिटनेस डेटा चेकआउट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है वॉच का, वॉच फेसेस। प्री इंस्टॉल इसमें 6 वॉच फेसेस हैं, कस्टम वॉच फेस का भी इसमें सपोर्ट है। तो इस वाले पिक को हम लगा लेते हैं टिक। इसके अलावा इसमें 174 क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस दिए गए हैं, both analogue and digital watch face आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। नोटिफिकेशंस, तो जिस भी आपका नोटिफिकेशन आपको चाहिए वॉच में उसको हम यहाँ से ऑन कर सकते हैं। शटर, फेवरेट कॉन्टैक्ट आप ऐड कर सकते हैं अपनी वॉच में। अदर्स, अदर्स में काफी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं एंड गूगल फिट ऐप के साथ ही फिटनेस डेटा आप सिंक कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं मेन पार्ट, यानी इस वॉच के सेंसर्स की कैसा परफॉर्म करते हैं एंड ये कितना एक्यूरेट है। सबसे पहले हमने इसमें हार्ट रेट को टेस्ट किया एंड वॉच में आ रहा था 69 एंड ऑक्सीमीटर में आ रहा था 75 80 के आसपास। तो डेटा यहाँ पे बिल्कुल क्लोज भी नहीं था, काफी दूर था, बिल्कुल एक्यूरेट आप इसे नहीं बोल सकते। एस पी ओ टू में वॉच में 98 आ रहा था, ऑक्सीमीटर में 99% आ रहा था, तो यहाँ पे थोड़ा 19-20 का फर्क है, वैसे डेटा काफी क्लोज है। स्टेप काउंटर की बात की तो वॉच को पहन के मैंने 28 स्टेप्स लिए हैं एंड वॉच ने शो करे 30 स्टेप्स, जो काफी क्लोज है, एक्यूरेट भी आप इसे बोल सकते हैं। स्लीप ट्रैकिंग की बात की जाए तो वो इसका मुझे बिल्कुल एक्यूरेट लगा। मैं रात को तकरीबन 2 बजे के आसपास सो गया था, सुबह मैं 8 बजे के आसपास उठ गया था एंड इसने उतनी ही टाइमिंग इसमें मेजर करी जो काफ़ी एक्यूरेट है। तो अब बात आती है कि आपको ये वॉच को परचेज करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो फायर बोल्ट की अभी स्मार्ट वॉचेस इतनी मार्केट में आ चुकी हैं कि बंदा कंफ्यूज हो जा रहा है कि कौन सी वॉच परचेज करें कौन सी नहीं करें। लगभग हर प्राइस पॉइंट में आपको फायर बोल्ट की एक स्मार्ट वॉच देखने के लिए मिल जाएगी। तो साढ़े तीन हज़ार रुपये के हिसाब से वॉच काफ़ी अच्छी है, बिल्ड काफ़ी अच्छी कंपनी ने प्रोवाइड की है, मेटल बिल्ड के साथ ये स्मार्ट वॉच आती है, ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट है, I P sixty eight and काफ़ी सारे वॉच फेस इसकी ऐप में दिए गए हैं जो एक प्लस पॉइंट है इसके लिए। तो आप साढ़े तीन हज़ार रुपये के आसपास एक ऐसी वॉच लेना चाहते हैं जो बिल्ड वाइज काफ़ी अच्छी हो, मेटल बिल्ड के साथ जो आती हो, जिसमें कॉलिंग का सपोर्ट हो, तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। ऑल राइट गाइस, तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो आपको वॉच कैसी लगी, क्या आप इसे परचेज करना पसंद करेंगे एंड इससे रिगार्डिंग अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं सभी क्वेश्चंस का आंसर करता हूँ। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो मेरा नाम है ऋतिक एंड मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।